आज हम बात कर रहे हैं वात की जितनी भी बीमारी है उसमें एक तेल है सबसे भारी, लय भारी। नमस्कार, वात की बीमारी। जी हाँ, अगर हम आयुर्वेद की बात करें तो दुनिया में सबसे ज़्यादा बीमारी किस चीज़ की होती है? वात की। सबसे ज़्यादा शरीर में दर्द कौन सी व्याधि देती है? वात की। तो और सारे जो दोष हैं, मतलब आयुर्वेद में किसी भी बीमारी का जब इलाज किया जाता है तो उसका जो बेस होता है वो दोष होते हैं। और दोष कौन से हैं? वात, पित्त, कफ। तो आपको कोई भी बीमारी हुई हो, फैटी लीवर हो, एसिडिटी हो, हेयर फॉल हो, जॉइंट पेन हो, अल्सरेटिव कोलाइटिस हो, आ, कुछ भी तकलीफ आपको याद आ रही हो, डायबिटीज़ से लेके ब्लड प्रेशर, सेक्सुअल डिसऑर्डर, कुछ भी हो, हम आयुर्वेद में किसका ट्रीटमेंट करेंगे? वात, पित्त, कफ। अब ये जो वात, पित्त, कफ है, इसमें भी इन सब का नेता कौन है या इन सब में सबसे स्ट्रांग कौन है, जिसको कि आयुर्वेद में भगवान बोला गया है, तो उन सब का आंसर है वात। तो वात इतनी बड़ी चीज है कि नियंता च प्रणेता च मनसा, ऐसे करके श्लोक है कि मन, बुद्धि, इंद्रिया, एक एक हार्मोन का सिक्रीट होना, आपके शरीर में एक सिंगल एक्टिविटी होना, उंगली का हिलना, पलक का झपकना, ये सब कंट्रोल वात करता है। और जब ये वात की बीमारियां होती हैं, जैसे कि आम वात या फिर वात रक्त, तो आप देखेंगे कि आपके शरीर में जोड़ों के दर्द से लेके स्ट्रक्चरल डिफॉर्मिटी होना, ठीक है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस या फिर घुटने का जो ग्रीस है, जो ऑयल है वो घस जाना, ऑस्टियोआर्थराइटिस, रूमेटॉइड आर्थराइटिस, ऑस्टियोपोरोसिस, ऐसे करके न जाने कितने सारे रोग होते हैं। अब इस वात के लिए दुनिया में एक ऐसा तेल आयुर्वेद में बोला गया है कि वात की आपको कोई भी बीमारी याद आती हो उसमें ये चीज़ जरूर यूज़ करना चाहिए। तो वो चीज़ क्या है, उसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, किस तरह काम करती है, क्या प्रॉपर्टीज़ है, पूरी की पूरी जानकारी आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में। और आज हम बात कर रहे हैं वात की जितनी भी बीमारी है उसमें एक तेल है सबसे भारी, लय भारी। महाराष्ट्र में जब भी कोई चीज़ बहुत ही ज़्यादा मतलब स्ट्रॉन्ग या अच्छी होती है तो हम लोग उसको बोलते हैं लय भारी, मराठी में बोलते हैं। तो आज हम बात कर रहे हैं उस दवा के बारे में, उसका नाम है अतसी। अतसी जिसे कि हिंदी में अलसी भी बोलते हैं, मराठी में जवस बोलते हैं, या इंग्लिश में आपने इसे flax seeds बोला होगा। आप में से जो भी गुजराती लोग होंगे, गुजरात में मैं बहुत बार जाते रहता हूँ, तो इसका आप लोग मुखवास खाते हो। मुखवास मतलब इसको भून लेते हैं और इसको फिर खाना खाने के बाद मुंह का स्वाद अच्छा करने के लिए चबा चबा के या कई बार टाइम पास के लिए इसको खाते रहते हैं। तो ये है flax seeds या अलसी। इसकी प्रॉपर्टी बताते हुए आयुर्वेद में इसे गुरु स्निग्ध बोला गया है और ऐसे बोला गया है कि वात की जितनी भी बीमारियां आपको याद आती हैं, वो चाहे कोई भी हो, उसमें ये एक अल्टीमेट दवा या अल्टीमेट ट्रीटमेंट है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं इसकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ है। इसे गुरु स्निग्ध बोला है। गुरु स्निग्ध अर्थात ये बाय नेचर भारी होता है, इसके बीज भी, इसका तेल भी, अलसी का या flax seeds oil जो मिलता है वो भी।
तो ये बाय नेचर भारी होता है, गुरु और स्निग्ध चिकना होता है। अब वात क्या होता है? तो वात जो है वो लघु हल्का होता है और रुक्ष ड्राई होता है। तो जो ड्राई और हल्का, इसके अपोजिट क्या होगा? चिकना और भारी। तो ये प्रॉपर्टीज इसके अंदर है। वात क्या है? ठंडा है नेचर में। जो अलसी होती है, जो flax seeds होता है, ये नेचर में उष्ण होता है, गर्म होता है, ठीक। इसलिए वात रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स आपको याद आती हैं, चाहे वो आपको शरीर में दर्द हो रहा हो, चाहे आपकी स्किन में ड्राइनेस आने की तकलीफ हो गई हो, चाहे पेट में मरोड़ होने की तकलीफ हो, मल कड़क होने लग गया हो, पीरियड्स आने के पहले बहुत ज़्यादा पेन होता हो, स्किन ड्राइनेस हो रही, हो गई हो, या हेयर में जो है वो ड्राइनेस हो गई हो, ड्राई डैंड्रफ हो गया हो, सूखी खांसी आने की तकलीफ हो, या शरीर आपका सूखने लग गया है, ऐसी कोई भी वात के कारण होने वाली बीमारी है उसमें ये फायदेमंद है। इन सारी प्रॉपर्टीज़ होने के कारण आप में से ऐसे लोग जिनको वायु बहुत बढ़ जाता है, खास करके 45-50 के बाद वाले जो उम्र है और छोटे बच्चों में एक चीज़ देखी जाती है जो है हार्ड स्टूल की तकलीफ होना, अर्थात मल एकदम कड़क हो जाने की तकलीफ होना। और मल कड़क हो जाने के कारण आप बहुत सारे उपाय करते हैं, पानी वानी पीते हैं, बट कुछ आराम मिलता नहीं। तो ऐसे में अगर आपका मल कड़क हो रहा है तो ये जो alsi ka tel होता है, ये जो flax seeds होता है, वो बहुत अच्छा काम करेगा, क्योंकि ये अनुलोमक है, अर्थात ये गर्म है, उष्ण है और अच्छे से जो आपके बॉडी में ड्राइनेस आई है जिसके कारण मल कड़क हो रहा है, उसको जो ड्राइनेस है उसको ख़त्म करने का काम करता है और स्मूथली मल निकालने का काम आपके शरीर में करता है। तो alsi ka tel आप दो चम्मच ले सकते हैं, उसमें थोड़ा सा आधा चम्मच नींबू निचोड़ के थोड़ा सा गर्म करके अगर आप पीते हैं खाने के पहले तो अच्छे से पेट साफ हो जाएगा। अगर ड्राई स्किन की तकलीफ हो रही है तो अलसी के तेल से आप मालिश कर सकते हैं। अगर आपका शरीर बहुत सूखने लग गया है, कमज़ोर होने लग गया है, या बहुत ही ज़्यादा स्किन ड्राई होने लग गई है, बहुत ज़्यादा पेट में गोला होता है, गैस होता है, वात आपके शरीर में बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो ऐसे में इसके बारे में आयुर्वेद में कमाल का श्लोक कहा गया है, वो श्लोक देखते हैं। बस्तपाने तथा अभ्यंगे नश्य कर्णस्य पूर्णे अनुपान विधि चापि प्रयोज्यम वात शांते, प्रयोज्यम वात शांते, ऐसे करके भाव प्रकाश में कहा गया है कि इस तेल का ना आप कोई भी तरीके से यूज़ कर सकते हो। जैसे कि अगर आपको नाभि के नीचे की बीमारी है, मतलब लार्ज इंटेस्टाइन की तकलीफ है, समझो वात के कारण आपको पाइल्स हो गया है, पाइल्स मतलब जो अर्श जिसको बोलते हैं, ठीक, या उसमें क्या होता है कि बाहर ऐसे ऐसे कोम्ब आ जाते हैं, मतलब अंकुर आ जाते हैं, और फिर वहाँ पे बहुत ज़्यादा पेन होता है, इतना पेन होता है कि लैट्रिन में आदमी बैठ के चिल्लाता है, दर्द बर्दाश्त नहीं होता। ऐसे टाइम पे अलसी का तेल वहाँ पे आप लगाने के लिए यूज़ कर सकते हैं या इसकी बस्ती ले सकते हैं। अगर आपके घुटने का जो तेल है वो सूखने लग गया है, घुटने से बहुत ज़्यादा खटखट साउंड आने लग गया है, इस तरीके की तकलीफ में जिन लेडीज़ को पीरियड्स आते समय बहुत ज़्यादा क्रैम्प होता है, पेन होता है, या ऐसी लेडीज़ जिनको वेजाइनल ड्राइनेस की बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है कि जो गर्भाशय का या जो योनि द्वार का एरिया है वो बहुत ज़्यादा सूख जाता है और वो एकदम बहुत ज़्यादा रूखे सूखे होने के कारण जब भी संबंध बनाते हैं तो बहुत पेन होता है, या पीरियड्स आने के पहले बहुत ज़्यादा वहाँ पे दर्द तकलीफ़ होती है, कई बार पेन किलर्स लेने पड़ते हैं, इस तरीके की तकलीफ़ है तो आप जो ये alsi ka tel है उसका 40 से 60 एम एल की मात्रा में बस्ती, बस्ती मतलब जहाँ से पेट साफ होता है वहाँ से तेल का एनीमा ले सकते हैं, या इसी तेल से उस जगह पे आप मालिश भी कर सकते हैं। और जो कॉटन होता है, मतलब जो रुई होती है, अच्छी रुई आपको मेडिकल शॉप में मिल जाएगा कॉटन, तो वो कॉटन को मतलब थोड़ा सा कॉटन लेके अलसी के तेल में डुबाकर अगर आप जो आपका योनि द्वार या फिर जो वेजाइनल एरिया है, गर्भाशय के आसपास का एरिया है, वहाँ पे उस तेल को थोड़ी देर 5 से 10 मिनट के लिए रखते हैं, इसको हम संस्कृत में पीचू बोलते हैं, ठीक। तो अगर आप 5 से 10 मिनट या 15 मिनट रख के लेटे रहते हैं तो जो भी वेजाइनल ड्राइनेस है या भी वहाँ पे सूखापन है, संबंध बनाते समय अगर पेन वेन हो रहा है तो उसमें फ़ायदा करेगा। ऐसे मेल्स, ऐसे पुरुष जिन लोगों ने बहुत ज़्यादा हस्त मैथुन किया है और उसके कारण अगर उस एरिया में आपको बहुत ज़्यादा पेन होने लग गया है, कई मेल पेशेंट आते हैं, जैसे पुणे से हमारे पास एक पेशेंट आते हैं, उनको जो टेस्टिस का एरिया है, मतलब जो वृषण जिसको हम बोलते हैं या गोटी जिसको हम बोलचाल की भाषा में बोलते हैं, उस जगह पे अगर पेन होने लग गया है या फिर वेरिकोसील की आजकल बहुत ज़्यादा तकलीफ देखी जाती है, उसका भी अगर आपको पेन होने लग गया है तो यही alsi ka tel वहाँ पे लगाना और अलसी का तेल खाने के पहले एक चम्मच लेना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। घुटने सूखने लग गए हैं या फिर एड़ियाँ फटने लग गई है तो वहाँ पे इस अलसी के तेल को आप लगा सकते हो। पेट में बहुत ज़्यादा गैसेस बनती है या वायु के कारण, ध्यान रखिए ये सारी की सारी कब काम आएगी, जब वायु रिलेटेड तकलीफ है तो वहाँ पे आप लगा सकते हैं। डेली एक चम्मच इसी अलसी का तेल ओरल पीने के लिए ले सकते हैं अगर आप वात प्रकृति के हैं या वात के कारण कोई भी आपको बॉडी में गैस होना, दर्द होना, कुछ भी रूखा सूखापन, मल का कड़क होना, ऐसे कुछ भी वात की तकलीफ आपको याद आती है तो उसमें ये अलसी का तेल पीने के लिए काम आएगा। पूरी बॉडी में पेन होता है, दर्द होता है, खास करके एसी पंखे में बैठ गए, शरीर सूखने लग गया है, तो इसी अलसी के तेल से आप डेली मालिश कर सकते हैं, मसाज कर सकते हैं। सपोज़ कि बहुत लंबे समय से बीमार थे, पहले टीबी जैसी कोई बीमारी हो गई या फिर किसी कारण से शरीर सूखने लग गया है या आपकी जो मसल्स है वो एकदम सूखने लग गई है, तो क्या करें कि मसल्स भी कमज़ोर हो रही है, शरीर भी वीक हो रहा है, तो इसी अलसी के तेल से अगर आप मालिश करते हैं, जोड़ों का दर्द है तो वहाँ पे लगा सकते हो, एड़ी फट रही है, होठ फट रहे हैं, वहाँ लगा सकते हो। ये अलसी का तेल वहाँ का जो भी लोकलाइज्ड वात है उसको ठीक करने में मदद करेगा। आप में से ऐसे लोग जिनको कान में मतलब बहुत ज़्यादा साउंड आता है या फिर कान में बहुत ज़्यादा रूखापन हो गया है, कान में बहुत ज़्यादा साउंड ऐसे या घंटी बजने जैसे साउंड होता है, वायु के कारण, वात कफ के कारण होने वाली वो बीमारी है, ठीक, तो उसमें आप डालने के लिए इसे यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से अगर बाल वात के कारण बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए हैं, सूखे डैंड्रफ जैसी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है, या जिन लोगों को एसी पंखे में बैठने के कारण वायु के कारण बहुत ज़्यादा सिर दर्द होता है, हेडेक होता है कि थोड़ा भी बाइक चला लिया या डायरेक्ट हवा लग गई और उसके कारण भयंकर सिर फटने लग जाता है, ज़्यादा सोच लिया, ज़्यादा विचार कर लिया, काम कर लिया और तकलीफ़ होती है, तो ऐसे करके वायु के जितनी बीमारियां हैं उसमें भाव प्रकाश जी बोलते हैं कि इसका खाने के लिए, लगाने के लिए, पीने के लिए अलग-अलग तरीके से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप वात प्रकृति के हैं, वात रिलेटेड कोई भी तकलीफ होती है तो alsi ka tel आपके लिए बेस्ट है। यहाँ तक कि जो बुडविक प्रोटोकॉल बोला जाता है, बुडविक प्रोटोकॉल अर्थात जो कैंसर के बारे में क्या खान पान होना चाहिए, उसमें भी alsi ka tel सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है वुडविक प्रोटोकॉल में, ठीक। उसमें वो alsi ka tel ही पेशेंट को पीने के लिए, मक्खन के साथ में खाने के लिए देते हैं और ऐसे कई सारे कैंसर के पेशेंट उन्होंने ठीक किए हैं, ठीक। कई साल पहले जो वुडविक नाम की एक महिला हुई थी, उन्होंने इसका प्रोटोकॉल निकाला था। अब कैंसर जैसी बीमारी क्या है, तो कैंसर में जो आपके सेल्स हैं उनका अनकंट्रोल ग्रोथ होती है, ठीक। डेली आपके शरीर में सेल्स बनते हैं, बट कैंसर में क्या होता है कि वो इतने ज़्यादा और इतने रैपिडली बनने लग जाते हैं कि आपके शरीर का कंट्रोल नहीं रहता है। तो इस तरीके से अनकंट्रोल जो ग्रोथ है वो किसका लक्षण है, वात का लक्षण है। इसलिए कैंसर की बीमारी में भी alsi ka tel और मक्खन खाने के लिए देते हैं। और बहुत सारे पेशेंट को जो कैंसर का पेन होता है, दर्द होता है, कैंसर के पेशेंट का पेन मतलब वही व्यक्ति जान सकता है, इस लेवल की तकलीफ उनको होती है, उस पेन को भी ये alsi ka tel अच्छे से कम करता है और उस बीमारी को भी ठीक करने में, एटलीस्ट आपको रिलीफ देने में तो डेफिनेटली मदद करता है। हाँ, ये alsi ka tel इतना फ़ायदा होने के बाद भी किसके लिए अच्छा नहीं है, तो अलसी के तेल के बेनिफिट बताते हुए उसके जो श्लोक है उसमें एक शब्द बोला है कि ये कफ और पित्त को बढ़ा देता है। तो आप में से ऐसे लोग जिनको ऑलरेडी कफ पित्त की तकलीफ है, सपोज कि एसिडिटी की तकलीफ है, बहुत ज़्यादा पसीना निकलता है, बहुत ज़्यादा मोटा वेट बहुत ज़्यादा है, ठीक है, गर्मी बहुत लगती है, हीट से परेशान है, मुंह में छाले, ऐसी कुछ तकलीफ होने लग गई है, तो ऐसे कंडीशन पे कफ पित्त रिलेटेड कोई भी तकलीफ है, चाहे वो एसिडिटी हो, शरीर में जलन हो, कहीं से भी खून निकलने की तकलीफ हो, तब अलसी का तेल आपको नहीं यूज़ करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए। उसके बदले फिर आपको खाने में घी या फिर नारियल का तेल, पित्त है तो ऐसे आइटम यूज़ करना चाहिए, और अगर प्योर कफ है तो फिर आपके लिए तिल का तेल ये सब ज़्यादा थोड़ा सा अच्छा रहेगा। अलसी का तेल अगर यूज़ करना ही चाहता है कि नहीं यार अपना तो दिल आ गया है अलसी के ऊपर, अब इसको तो यूज़ करेंगे ही, तो इसकी सेफ्टी के लिए आप इसको मक्खन जो होता है, जो देसी गाय का दही होता है, दही को मथने के बाद जो मक्खन निकलता है उसके साथ सपोज एक चम्मच alsi ka tel ले रहे हैं तो एक चम्मच मक्खन के साथ अगर आप खाते हैं, वैसे तो नेचुरली alsi ka tel आंखों के लिए अच्छा नहीं है, आपको जिनको भी आंखों के रिलेटेड चश्मा उश्मा ये तकलीफ है तो alsi ka tel नहीं लेना चाहिए, बट अगर मक्खन के साथ आप यूज़ करते हैं तो इसकी जो भी तकलीफ़ें हैं वो कंट्रोल होने में मदद मिलेगी, या मक्खन के साथ आप इसका प्रयोग कर सकते हैं अगर कफ पित्त रिलेटेड बीमारियां भी है तो, या स्पेशली आंखों के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो। जाते जाते ये नेचर में बल्य है, मतलब ताकत बढ़ाने का काम करता है। तो आप में से ऐसे लोग जो कि वात वाले हैं और बहुत ज़्यादा कमजोरी फील करते हैं, ताकत फील नहीं करते, तो आप ये जो अलसी के बीज होते हैं वो आप भून के खाने के लिए ले सकते हैं। अगर कॉन्स्टिपेशन है, कड़क मल है तो इसका तेल यूज़ कीजिए, बट अगर लूज मोशन जैसी तकलीफ हो रही है तो अलसी को उसको भून लो और भून के चबा चबा कर खाओगे तो जो मोशंस होते हैं, बहुत ज़्यादा अगर लूज मोशन हो रहा है उसे ये रोकने में मदद करेगा। तो वात की अगर कोई भी बीमारी आपको याद आती है, ये बस वात की सारी बीमारी एक तेल है भारी लय भारी, इस तरीके से हम बोल सकते हैं। तो ये तो था अलसी के ऊपर आयुर्वेद का क्या बोलना है उसके बारे में। आप ऐसे बहुत सारे लोग कई टाइम से पूछ रहे थे कि अलसी के बारे में आयुर्वेदिक रिव्यू बनाइए, ये था आयुर्वेदिक रिव्यू अलसी या flax seeds का। ऐसे आप कौन से टॉपिक पे वीडियोस देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइए, आपके कमेंट के हिसाब से हम वीडियोस लाते रहेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।